भारतीय रेलवे की शुरुआत को करीब 170 साल हो गए हैं। 16 अप्रैल अठारह को देश की पहली यात्री ट्रेन शुरू हुई थी। मगर आपको जानकर हैरानी होगी कि करीब छप्पन साल तक ट्रेनों में टॉयलेट की सुविधा नहीं थी। साल 1919 तक ट्रेनें बिना टॉयलेट के ही धड़ाधड़ पटरियों पर दौड़ती रहीं। और शायद आगे भी इसी तरह चलता रहता, अगर एक भारतीय का गजब अंग्रेजी में लिखा लेटर अंग्रेजों को न मिलता। ये ऐसा लेटर था जिसे पढ़कर अंग्रेजों को भी अपनी अंग्रेजी पर शक होने लगा। मतलब कल्पना कीजिए कि कोई आपको अंग्रेजी में ये समझाए कि कटहल से उसका पेट बहुत ज्यादा सूज रहा था। वो एक हाथ में लोटा और दूसरे में धोती पकड़कर भाग रहा था। अचानक वो गिरता है और उसकी सारी शॉकिंग आदमी औरतों के आगे एक्सपोज हो जाती है। ये सब पढ़कर आपको कैसा फील होगा? जी हाँ, ओखिल चंद्र सेन नामक एक यात्री ने अंग्रेजों को अपने दर्द से ऐसे ही वाकिफ कराया था। उन्होंने 2 जुलाई 1909 को साहिबगंज रेल डिवीजन पश्चिम बंगाल को एक पत्र लिखकर भारतीय रेलवे में शौचालय स्थापित करने का अनुरोध किया। अगर हम इस पत्र के शब्द के बजाय भाव समझे तो इसमें ओखिल चंद्र सेन कहते हैं, डियर सर, मैं यात्री ट्रेन से अहमदपुर स्टेशन आया और मेरा पेट दर्द की वजह से सूज रहा था। मैं शौच करने के लिए किनारे बैठ गया। उतनी ही देर में गार्ड ने सीटी बजा दी और ट्रेन चल पड़ी। मैं एक हाथ में लोटा और दूसरी में धोती पकड़कर दौड़ा और प्लेटफॉर्म पर गिर पड़ा। मेरी धोती खुल गई और मुझे वहां मौजूद सभी महिला पुरुषों के सामने शर्मिंदा होना पड़ा। मेरी ट्रेन छूट गई और मैं अहमदपुर स्टेशन पर ही रह गया। आगे ओखिल बाबू गार्ड पर अपना गुस्सा जाहिर करते हुए कहते हैं कि ये कितनी खराब बात है कि शौच करने गए एक यात्री के लिए ट्रेन का गार्ड कुछ मिनट रोक भी नहीं सकता। मैं आपसे अनुरोध करता हूं कि उस गार्ड पर भारी जुर्माना लगाया जाए, वरना मैं इस बारे में अखबारों में बता दूंगा। आपका विश्वसनीय सेवक ओखिल चंद्र सेन। ओखिल चंद्र सेन के इस दर्दभरे लेटर को पढ़ने के बाद ही रेलवे अधिकारियों ने ट्रेनों में टॉयलेट बनवाए। तय हुआ कि उस वक्त 50 मील से अधिक चलने वाली ट्रेनों के सभी लोअर क्लास डिब्बों में शौचालय की व्यवस्था हो।